राजस्थान विधानसभा में आज जबरदस्त हंगामा मचा। Ashok Gehlot सरकार से बर्खास्त किए जा चुके विधायक राजेंद्र गुढ़ा अपने साथ एक लाल डायरी लेकर आए थे। दावा कर रहे थे कि इसमें कई घोटाले छुपे हैं, लेकिन क्यों इसका जिक्र उन्होंने मीडिया के सामने आकर भी नहीं किया। विधानसभा के अंदर स्पीकर की बात भी नहीं सुनी, कांग्रेस सदस्यों से भिड़ गए, जिसके चलते बाद में उन्हें विधानसभा की बचे सत्र के लिए निलंबित कर दिया गया है। इस बीच गुढ़ा के दावे पर सवाल भी उठ रहे हैं।
राजस्थान में Rajendra Singh Gudha लाल डायरी में कांग्रेस राज के भ्रष्टाचार की बात कर रहे हैं। दावा कर रहे हैं कि लोगों को उन पर भरोसा है। राज्य बीजेपी भी गुढ़ा के सहारे गहलोत सरकार को घेरने की कोशिश कर रही है, लेकिन डायरी में क्या है इसे सार्वजनिक करने की हिम्मत राजेंद्र गुढ़ा भी नहीं जुटा पा रहे हैं। सीएम पर खुलेआम आरोप तो लगा रहे हैं, लेकिन आरोप है कि जिस सबूत की बात कर रहे हैं उसे सार्वजनिक नहीं कर रहे हैं। इस बीच गुढ़ा के तमाम पुराने वीडियो भी वायरल हो रहे हैं। वीडियो में गुढ़ा दावा कर रहे हैं कि मैं एक बार फिर बीएसपी से टिकट ले आऊंगा। 2008 में विधायक बना, फिर पार्टी छोड़ी, मंत्री बना। कांग्रेस में दरी बिछाने का टाइम आया तो कांग्रेस छोड़ी, बीएसपी चला गया। 2018 में बीएसपी से फिर टिकट लाया, फिर जीता, फिर पार्टी छोड़ी, फिर मंत्री बना। इस बार भी टिकट लाऊंगा। दरअसल गुढ़ा का इतिहास ही दल बदल का रहा है। एक पार्टी से चुनाव जीतते हैं तो कुछ ही दिनों में दूसरी पार्टी में चले जाते हैं। वो उदयपुर वाटी सीट से 2008 और 2018 में बीएसपी से चुनाव जीते हैं और चुनाव जीतने के कुछ समय बाद ही कांग्रेस में आ गए। दोनों ही बार राज्य में कांग्रेस की सरकार बनी। Ashok Gehlot सीएम बने और गहलोत ने दोनों ही बार गुढ़ा को अपनी सरकार में मंत्री भी बनाया। लेकिन एक साल से गुढ़ा अपनी ही सरकार के खिलाफ बयानबाजी कर रहे थे। दरअसल वो सीएम गहलोत पर दबाव बनाकर मनचाहा मंत्रालय हासिल करने में जुटे हुए थे और जब उनकी मांग पूरी नहीं हुई तो उन्होंने अपनी ही सरकार के खिलाफ तीखे बयान देने शुरू कर दिए, जिसके बाद सीएम Ashok Gehlot ने उन्हें मंत्री पद से बर्खास्त कर दिया। और अब राजेंद्र गुढ़ा दावा कर रहे हैं कि तीसरी बार भी वो बीएसपी से टिकट ले आएंगे, लेकिन इस बार बीएसपी ने भी साफ कर दिया है कि हमने गुढ़ा के लिए दरवाजे बंद कर दिए हैं। राजस्थान बीएसपी अध्यक्ष भगवान सिंह बाबा ने कहा कि गुढ़ा ने बीएसपी से दो बार विश्वासघात किया है, इसलिए उनके लिए अब बीएसपी के दरवाजे बंद कर दिए गए हैं और कांग्रेस ने भी उन्हें अब पार्टी से निकाल दिया है। db live ki report.